Storage devices, storage devices जिनका मेन मकसद है कि कंप्यूटर के अंदर आपके चीजें स्टोर की जाएं, तो इसमें प्राइमरी और secondary storage device. Primary storage device जो ज्यादातर बिल्ट इन होती है, इंटरनल मेमोरी, ज्यादातर आपका रैम और रोम जो है वो इसके अंदर आती है। एक कैशे मेमोरी भी होती है जो थोड़ा स्पीड अप करती है प्रोसेसर और जो मेन स्टोरेज है उसके दरमियान को। तो RAM, random access memory, ROM read only memory, ये वो बेसिक मेमोरीज हैं जो आप में बिल्ट इन। आप अगर एक मोबाइल लेने जाएं तो आपको पता लगता है इसमें इतनी रैम, इतना रोम है, और बाद में एक्सटर्नल आप उसकी जो मेमोरी है वो मजीद बढ़ा भी सकते हैं। इसी तरह से अगर आपने एक लैपटॉप खरीदा है तो लैपटॉप में एक रैम लगी हुई आएगी, एक रोम होगी, और देन उसके बाद आप बाद में उसमें मजीद अपग्रेड भी कर सकते हैं। तो वो मेमोरी जो बिल्कुल साथ कनेक्ट हुई हुई है कंप्यूटर के, प्राइमरी मेमोरी कहलाती है। ये काफी छोटी होती है सेकेंडरी मेमोरी से, और इसमें रैम जो है वो वॉलेटाइल होती है। अगर कंप्यूटर बंद हो गया तो रैम में मौजूद सब कुछ गायब हो गया। बजाय इसके कि जब आप मोबाइल पे कोई गेम खेल रहे हो तो मोबाइल मेन हार्ड डिस्क के गेम को एक्सेस करे, हार्ड डिस्क एक ऊपर की मेमोरी में लाद के वो गेम को खड़े कर देती है, और आप गेम खेल रहे होते हैं तो एक ऊपर की फास्ट मेमोरी जो आपके बहुत करीब होती है प्रोसेसर के, आप उसके ऊपर गेम खेल रहे होते हैं। इसी वजह से जब आप तीन चार एप्लीकेशन एक साथ ओपन कर लेते हैं तो आपकी रैम हैवी हो जाती है, जिसके लिए आपको अपने मोबाइल को बार बार क्लियर करना पड़ता है, और अगर कंप्यूटर हो तो बार बार आप राइट क्लिक करके रिफ्रेश कर रहे होते हैं। तो रैम आपकी चीजें फास्ट करने के लिए, लेकिन जैसे ही मोबाइल बंद होगा, डिस्कनेक्ट होगा, रीस्टार्ट होगा, आपकी रैम में जो कुछ है वो सब साफ हो जाएगा। लेकिन जो आपके रोम में रखा हुआ होता है या जो आपकी हार्ड डिस्क में रखा हुआ होता है वो महफूज रहता है। सेकेंडरी स्टोरेज के तौर पे हम नॉर्मली हार्ड डिस्क की बात करते हैं। ये एक्सटर्नल मेमोरी कहलाती है, लेकिन होती ये भी कई दफा अंदर ही लगी हुई है। एक्सटर्नल इसलिए कह रहे हैं कि ये प्राइमरी नहीं है, ये बिल्कुल कनेक्टेड नहीं है, थोड़ा सा ज्यादा फासले पे है, तो ये डायरेक्टली सीपीयू एक्सेसिबल नहीं होती, थोड़ा सा फासले पे होती है। ये नॉन वोलेटाइल है, इसमें डाटा महफूज रहता है। ये प्राइमरी स्टोरेज से जरा ज्यादा होती है। ये उन चीजों के लिए नहीं है जो फौरी फौरी प्रोसेस हो रहे हैं, इसमें आपकी स्टोरेज होती है और जब भी आप इसमें से कुछ डाटा एक्सेस करते हैं तो इसका डाटा उठ के रैम में लोड हो जाता है और रैम से आप काम कर रहे होते हैं। तो बेस्ट एग्जांपल सेकेंडरी स्टोरेज की हार्ड ड्राइव होती है। कुछ मैग्नेटिक टेप्स पुराने जमाने में होती थी और अभी क्लाउड ड्राइव का भी कॉन्सेप्ट है जिसको आप कनेक्ट कर सकते हैं ऑनलाइन बेसिस। फिर टर्शरी स्टोरेज है जो अलग से आप तीसरी स्टोरेज है जो बीच में ऐड करते हैं, जैसे मशहूर जमाना फ्लैश मेमोरी, यूएसबी वगैरह, आपकी ये सीडी डीवीडीज वगैरह, ये एक्स्ट्रा मेमोरीज हैं जो बाहर से आप इसमें कनेक्ट कर रहे हैं। आपके जो पोर्टेबल हार्ड डिस्क है वो इसमें आ जाती है। तो टर्शरी स्टोरेज जिसको आप अलग से कनेक्ट करते हैं, आप सिस्टम के साथ इसको जोड़ते हैं, सिस्टम इसमें से डाटा पिक करता है, तो ये फुल टाइम कंप्यूटर के अंदर रखी हुई मेमोरी नहीं होती, आप ये बाहर से उसमें कनेक्ट करते हैं।
देन आ जाता है कॉन्सेप्ट ऑफलाइन स्टोरेज का। वो स्टोरेज जो कंप्यूटर के अंदर नहीं होती, आपने चीजें स्टोर करके अपनी इंसान की पहुंच से दूर रखा हुआ होता है। यानी अगर आप एक सीडी पे डाटा राइट करके और उसको उठा के साइड पे रख दें तो वो ऑफलाइन स्टोरेज बन जाएगी। आप अगर किसी डॉक्यूमेंट के प्रिंट निकाल के रख लें तो वो प्रिंट्स ऑफलाइन स्टोरेज बन जाएगा। आप अगर अपनी एक हार्ड डिस्क में डाटा डाल के उस हार्ड डिस्क को कंप्यूटर से फिजिकली निकाल के अपनी अलमारी में रख दें तो वो आपकी ऑफलाइन स्टोरेज बन जाएगी। आप जिस वक्त अपने नेट से कनेक्ट नहीं हुए हुए तो गूगल के सर्वर पे पड़ा हुआ, जीमेल पे पड़ा हुआ आपका सारा डाटा ऑफलाइन स्टोरेज बन जाता है। तो ये जो इंटरनेट पे पड़ा हुआ होता है ना, जो क्लाउड स्टोरेज होता है, ये जो आपका मुख्तलिफ वेबसाइट पे पड़ा हुआ डाटा है, जब आपका कंप्यूटर नेट से कनेक्ट हुआ हुआ है तो वो आपका टर्शरी स्टोरेज बन जाता है, और जब आपका कंप्यूटर डिस्कनेक्ट हुआ हुआ है तो वो आपकी ऑफलाइन स्टोरेज बन जाता है। आपका कंप्यूटर तबाह भी हो जाए, आपका मोबाइल जल भी जाए, आप नया मोबाइल लेके अपने गूगल अकाउंट से अपने सारे कॉन्टैक्ट्स और अपनी सारी चीजें रिकवर भी कर सकते हैं। तो प्राइमरी रैम वगैरह हो गई, सेकेंडरी हार्ड डिस्क वगैरह हो गई, टर्शरी जो बाद में एक्स्ट्रा से हम उसके साथ लगाते हैं एक्सटर्नली यूएसबी और इस तरह के पोर्टेबल और राइटेबल डिवाइसेस, और ऑफलाइन स्टोरेज बेसिकली इनमें से कोई भी हो सकती है जिसको उठा के आप सिस्टम से हटा के साइड पे रखते हैं। तो प्यारे बच्चों, हम लोगों ने इनपुट आउटपुट स्टोरेज और इन डिवाइसेस की बात की। ऑल्दो ये बातें हमें नहीं करनी चाहिए थी इस लेवल पे, लेकिन चूंकि सिलेबस का हिस्सा है तो इसलिए हमने इस वीडियो लेक्चर में इसको कवर किया। नॉर्मली जब वो कनेक्ट हुई हुई होगी तो मैं उसे टर्शरी कहूंगा, और जब फर्ज करें यूएसबी मैंने सिस्टम से लगाई हुई है तो ये टर्शरी है इस वक्त, ये एक एक्स्ट्रा मेमोरी है जो मेरे सिस्टम में अटैच हो गई। लेकिन अगर मैं उस डाटा रख के और उसके बाद यूएसबी को उठा के अपनी जेब में डाल लूंगा तो अब ये यूएसबी बन गई ऑफलाइन स्टोरेज। अब मेरा पूरा कंप्यूटर तबाह भी हो जाए तो इस यूएसबी में रखा हुआ डाटा महफूज है। एक दफा उन्होंने सवाल पूछा था, इसमें स्टोरेज को आप याद कर लीजिएगा, इसमें से सवाल बन सकता है। इनपुट आउटपुट डिवाइस में एक दफा आई अपने सवाल पूछा था, एक तरफ डिवाइसेस दे दी थी, एक तरफ पर्पस दे दिया था और कहा था जरा इनको आपस में जोड़ो, कौन सी डिवाइस का क्या पर्पस है। तो एक बहुत बच्चों वाला सवाल उन्होंने इसके ऊपर पूछा हुआ है। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा, दवाइयां वक्त पे लेते रहिएगा। अल्लाह हाफिज।